जन्म कुंडली में अगर लग्न भाव स्वामी या लग्न किसी भी तरह से पाप ग्रह से पीड़ित हो जाए और साथ साथ द्वादश भाव स्वामी और द्वादश भाव में पाप ग्रहों का प्रभाव आ जाए तो ऐसी कंडीशन में व्यक्ति को क्या रहता है, एंजाइटी रहती है, इनसिक्योरिटी रहती है, नेगेटिव थॉट्स बहुत आते हैं, नींद की समस्या हो जाती है, रात में अचानक से जग जाना, बुरे सपने आना, भयभीत हो जाना, ये एक वीक जो है वो लग्नेश की और द्वादश भाव के अफ्लिक्शन की निशानी है। द्वादश भाव पाप ग्रहों के प्रभाव में है, द्वादश भाव का स्वामी पाप ग्रहों के प्रभाव में है और लग्नेश भी इसी तरह से कहीं ना कहीं से कुंडली में पाप ग्रहों से ग्रसित हो गया है, तो ऐसे व्यक्ति को ये सब समस्याएं आती हैं। अब जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे अब इस कुंडली को देखिए, कन्या लगन की कुंडली है, इसमें लग्नेश बुध जो है वो द्वादश भाव के स्वामी के साथ, छठे भाव के स्वामी के साथ शनि के साथ और अष्टम भाव के स्वामी मंगल के साथ सप्तम भाव में बैठा हुआ है। बुध नीच हो गया है, तीन पाप ग्रहों के प्रभाव में है और द्वादश भाव में राहु विराजमान हो गए हैं। तो यहाँ से अगर हम देखें तो द्वादश भाव भी अफ्लिक्शन में आया है, द्वादश भाव के स्वामी सूर्य भी पाप ग्रह के प्रभाव में है, लग्नेश भी पाप ग्रह के प्रभाव में है और नीच हुआ है। तो इस व्यक्ति को जो समस्या है वो है रात को नींद नहीं आना, अचानक से उठ जाना, भयभीत हो जाना, डर लगना, बुरे सपने आना, नेगेटिव थॉट्स आना, कंसंट्रेशन नहीं बैठना, वाणी दोष होना। तो ये सब जो चीज़ें होती हैं ये कुंडली में इस तरह लग्नेश के वीक होने से या द्वादश भाव के स्वामी के वीक होने से देखी जाती हैं। ऐसी कंडीशन में उपाय की बात करें तो क्या करना चाहिए? देखिए, द्वादश भाव जो है ना वो नींद का होने के साथ साथ आइसोलेशन का भी है, मोक्ष त्रिकोण है, मेडिटेशन का है, डोनेशन का है, चैरिटी का है। तो व्यक्ति को क्या करना चाहिए, समय समय पर कुछ डोनेशंस जो हैं, दान पुण्य वगैरह जो करते रहना चाहिए। ऐसी कंडीशन में जो आने वाली ये जो नेगेटिविटी है वो ख़त्म होगी। और इस कुंडली के हिसाब से उपाय जो बनते हैं वो राहु के दान और सूर्य को जल देना और बुध के लिए जो रत्न है पन्ना रत्न, वो पहनना इस व्यक्ति के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगा।